नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं हिमांशु और आप देख रहे हैं हलचल इंडिया, बेबाक खबर तेज असर। आइए नजर डालते हैं आज की खबरों पर। अमरोहा के हसनपुर तहसील क्षेत्र के गांव में स्थित जन सेवा केंद्र व मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर की दुकान में शॉर्ट सर्किट होने से भयंकर आग लग गई, जिसके बाद तेज धमाके के साथ दुकान फट गई, जिससे दुकान में रखी नकदी समेत सामान जलकर राख हो गया। पीड़ित के द्वारा राजस्व विभाग को सूचना दी गई। वहीं लाखों रुपए का सामान जल जाने से पीड़ित परिवार में कोहराम मचा हुआ है। बता दें, हसनपुर तहसील क्षेत्र के गाँव गुलामपुर में गुड्डू पुत्र रंजीत सिंह अपना जनसेवा केंद्र में मोबाइल रिपेयरिंग की दुकान चलाकर अपने परिवार का पालन पोषण करता है। बीती रात वह दुकान बंद कर दुकान के पीछे स्थित अपने घर चला गया। रात्रि में अचानक शॉर्ट सर्किट होने के चलते उसकी दुकान में भयंकर आग लग गई और देखते ही देखते आग ने विकराल रूप धारण कर लिया। इस दौरान आग लगने से दुकान में तेज धमाका हो गया, जिससे दुकान का लेंटर चटक गया और दीवारें फट गई।
बताइए।
मामला ये था, रात दुकान जो टाइम होता है हमारा नॉर्मली 8 बजे बंद करते हैं हम रात को। बंद करने के बाद में सो गए हम। सोने के बाद में सो रहे थे सभी लोग। फिर 3 बजे अचानक बहुत तेज़ धमाके से आवाज़ सी आई। हमने उठ कर देखा, एकदम हड़बड़ाहट में उठा तो पता चला कि दुकान में से चिंगारी निकल रही बहुत तगड़ी वाली, दुकान में आग लग रही थी। अब उसके बाद में जब आग लगती हुई देखी तो बच्चे मतलब हमारे यहीं सो रहे थे और रास्ता जो गैलरी थी वो रास्ते की दीवार मतलब टूट गई थी धमाके की वजह से। तो मैंने लैट्रिन के ऊपर चढ़ के बच्चों को अपने को ऊपर को छत पर फेंका। उसके बाद मैंने अपनी घरवाली को ऊपर चढ़ाया। उसके बाद में फिर दुकान देखी जाके बाहर शटर वटर ताले तोड़ के आग पर काबू करा।
तो कितना सामान इसमें जल गया, क्या क्या सामान जला?
सामान उसमें प्रिंटर थे, मतलब 3 प्रिंटर थे और 2 लैपटॉप थे, बैटरी इन्वर्टर थे, स्टेबलाइजर था और ये सो फोल्डर थे, फोल्डर और मोबाइल थे बड़े।
लगभग कितने रुपए का सामान आपका?
लगभग अगर दुकान को जोड़ कर लगाएं तो लगभग 13-14 लाख रुपए का समथिंग नुकसान हुआ है।
इस संबंध में किसी को सूचना दी है आपने?
सूचना लेखपाल साहब को फ़ोन करा था और नहीं अभी।
आए अभी नहीं?
अमरोहा के हसनपुर में एडीएम कार्यालय परिसर में भारतीय किसान यूनियन टिकैत ने मासिक पंचायत का आयोजन किया। पंचायत की अध्यक्षता रोहतास सिंह और संचालन तहसील अध्यक्ष ठाकुर महेश सिंह ने किया। बैठक में चीनी मिलों द्वारा किसानों का संपूर्ण भुगतान कराने समेत विभिन्न समस्याओं के निराकरण की मांग की गई। बैठक को संबोधित करते हुए तहसील अध्यक्ष ठाकुर महेश सिंह ने कहा कि तहसील हसनपुर में प्रत्येक विभाग में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, जिससे किसान काफी परेशान हो चुके हैं। यदि किसान से किसी भी कर्मचारी द्वारा रिश्वत ली जाती है तो भारतीय किसान यूनियन उससे स्वयं अपने स्तर से भुगतेगी। आवारा पशु किसानों की खेती को रोजाना बर्बाद कर रहे हैं, इससे तुरंत पकड़वा कर गौशाला भिजवाया जाए। जिन लेखपालों द्वारा पशुओं हेतु भूसा तथा 1000 रुपया किसानों से एकत्र किया गया है, उसकी रसीद संबंधित किसानों को दिलाई जाए। चीनी मिलों द्वारा किसानों को संपूर्ण भुगतान किया जाए और गन्ना सर्वे सही किया जाए। वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। कल फिर होंगे हाजिर कुछ नई और ताज़ा खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार। देखते रहिए हलचल इंडिया, बेबाक खबर तेज असर।